Hello friends, welcome to our channel Let's nurture our minds. आज एक और नया वीडियो फॉर वेट लॉस, और वेट लॉस कैसे करना है वो भी आयुर्वेदिक तरीके से। मैं एक ऐसी तीन टिप्स आपके साथ शेयर करने वाली हूँ जो आयुर्वेदिक हैं, आयुर्वेद के हिसाब से सही हैं और जो वेट लूज करने में बहुत मदद करती हैं। वेट एक समस्या है, वर्ल्ड वाइड समस्या है, जिसको देखो उसका कुछ ना कुछ दो चार किलो दस किलो एक्स्ट्रा लेके घूमता रहता है। इस वजन से कैसे छुटकारा पाया जाए इसके बारे में बात करेंगे और उन टिप्स के बारे में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। आप मुझे Facebook और Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। तो चलिए बात करते हैं कौन कौन सी तीन टिप्स हैं जिससे आप अपने वेट को मैनेज करके रख सकते हैं। नंबर वन पर आता है वॉकिंग। मैं वॉकिंग की उस वॉकिंग की बात नहीं कर रही हूँ जो आप सुबह उठते हैं मॉर्निंग वॉक के लिए जाते हैं और पंद्रह बीस मिनट घंटा वॉक करके आते हैं, उसकी बात नहीं कर रही हूँ। मैं बात कर रही हूँ कि आपको अपने हर मील के बाद पाँच या दस मिनट वॉक करना चाहिए। अगर आप ज़्यादा नहीं कर सकते हैं तो इतना तो करना ही चाहिए। ब्रेकफास्ट आप करते हैं, उसके बाद आप ऑफिस जाते हैं, स्कूल जाते हैं, कॉलेज जाते हैं और घर में जो लेडीज हाउस वाइफ्स हैं वो अपने घर का काम करती हैं, तो सुबह की वॉक तो अपने आप हो जाती है। दोपहर को खाना खाते हैं और बैठे रहते हैं टेबल पर, वो गलत है। आपको लंच के बाद भी अपना पाँच से दस मिनट तक का वॉक करना चाहिए। कुछ लोगों की आदत होती है लेट जाने की, तो अगर आपको लेटना भी है, एक झपकी भी लेनी है, तो आप लेफ्ट साइड करवट लेके लेटें, राइट नहीं और सीधा नहीं, लेफ्ट साइड करवट लेके लेटें। इससे आपका डाइजेशन इंप्रूव होगा, इससे आपका डाइजेशन फास्ट होगा। डिनर के बाद भी आपको दस पंद्रह मिनट या आधा घंटा वॉक करनी चाहिए। डिनर के बाद की जो वॉक होती है वो बहुत फास्ट नहीं करनी है जैसे आप मॉर्निंग में करते हैं, स्लो वॉक करनी है, टहलना है। और दूसरा एक इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपके सोने और डिनर करने के बीच में कम से कम एक से डेढ़ घंटे का डिफरेंस होना चाहिए। मतलब आप डिनर करने के कम से कम एक घंटे बाद सोएं या डेढ़ घंटे बाद सोएं। ये आयुर्वेद के हिसाब से कुछ तरीके बताए हुए हैं जो बहुत फायदेमंद होते हैं। नंबर टू पर आता है take your meals at exact time, at right time. जो आपने अपना खाने का टाइम फिक्स किया हुआ है उसी टाइम पर आप खाना खाएं। ये नहीं है कि आपका टाइम तो डेढ़ बजे का है और आप चार बजे लंच करते हैं, ये गलत होता है। जो आपका एक टाइम फिक्स है लगभग उसी टाइम पर, दस पंद्रह मिनट आगे पीछे हो गया कोई बात नहीं, लेकिन लगभग उसी टाइम पर आप लंच, डिनर और ब्रेकफास्ट करें। ब्रेकफास्ट कभी भी स्किप नहीं करें, क्योंकि अगर ब्रेकफास्ट स्किप किया तो ज़्यादा चांसेस हैं कि आप कुछ और ऐसा खाएंगे बाद में जो आपको एक्सेस कैलोरीज आप, आपके अंदर जाएंगी और वेट गेन का कारण बनेंगी। तो इसलिए हेल्दी ब्रेकफास्ट करना चाहिए। जैसे मैं मैं अगर अपना रूटीन बताती हूँ तो मैं आठ से साढ़े आठ सुबह अपना ब्रेकफास्ट कर लेती हूँ, दो से ढाई के बीच में मेरा लंच हो जाता है। और अगर मैं कहीं बाहर गई हूँ, मैं लंच में लंच टाइम तक घर नहीं पहुंच पाई हूँ और मेरे पास लंच भी नहीं है, तब मैं कोशिश करती हूँ या तो एक एप्पल खा लूँ या तो दो केले खा लूँ, जिससे मुझे लंच टाइम में जो मुझे खाना था, जो भूख लगी हुई थी वो मेरी ठीक हो जाए और लंच का टाइम भी आगे पीछे ना हो। ऐसे ही मैं डिनर करती हूँ सात से साढ़े सात के बीच में। आप भी इसी तरीके से अपना टाइम फिक्स करें और उसी टाइम पर खाने की कोशिश करें। ये नहीं कि मेरे पास काम है या मुझे किसी से बात करनी है, मैं अभी नहीं कर सकता हूँ और एक घंटे बाद कर लूंगा या दो घंटे बाद। वो जो आदत है वो गलत है, वो वेट गेन का कारण बनती है, क्योंकि आपकी बॉडी को लगता है कि भूख के टाइम पर तो उसे कुछ मिला नहीं, उसके दो घंटे बाद मिल रहा है तो चलो कुछ थोड़ा सा ज्यादा खा लो, पता नहीं दोबारा कितनी देर में मिलेगा, और उससे वेट गेन होता है, एक्सेस कैलोरी जाती है। अब number three, number three is very very important and that is patience. आपको पेशेंस रखनी चाहिए। ये नहीं है कि मैंने आज वेट लूज करने के बारे में सोचा, आज मैंने डाइट भी कर ली, ये तीन रूल भी रूल्स भी फॉलो कर लिए और मेरा तो एक हफ्ते में वेट नहीं घटा, तो चलो छोड़ो कोई बात नहीं, बढ़ेगा देखी जाएगी। ये जो पेशेंस ना होना, ये भी एक नुकसान का कारण बन सकता है। आपको पूरी शिद्दत के साथ कोशिश करते रहना है कि वेट ना बढ़े, बढ़ गया है तो कम हो जाए। जब आप ये तीन चीज करते हैं, यानी कि आप वॉक करते हैं, अपनी डाइट का, खाने पीने का ध्यान रखते हैं और पेशेंस के साथ काम करते हैं, इसके साथ अगर कुछ एक हर्ब्स को भी मिला दिया जाए तो कहने क्या है, वेट लॉस की जर्नी और तेज हो जाएगी। हर्ब्स की अगर मैं बात करूं तो आजकल बहुत नाम जिसका आता है वेट लॉस करने वालों की जबान पर, वो है ग्रिसीनिया कंबुजा। ग्रिसीनिया कंबुजा एक ट्रॉपिकल फ्रूट है, ये हमारे यहाँ भी साउथ में काफी होता है, इसको वहां पर शायद कोकम बोलते हैं। कोकम के अंदर या ग्रिसीनिया कंबुजा के अंदर एच सी एल काफी मात्रा में होता है और H C L fat burning के प्रोसेस को तेज करता है, फैट को जमा नहीं होने देता है। और जब फैट जमा नहीं होगा, जमा हुआ है तो जल्दी से बर्न हो जाएगा, तो आपका मोटापा अपने आप घट जाएगा और Belly fat भी कम हो जाएगा। एपिटाइट को कम करता है। दूसरा है इसमें त्रिफला। त्रिफला सब जानते हैं, बहुत ही ज्यादा फायदेमंद चीज है। त्रिफला में तो आंवला है, आंवला भी एक बहुत ही अच्छा फ्रूट है। ये सीजनल फ्रूट है, जब सीजन में आता है तो इसको काफी डेली अपने इसमें शामिल करना चाहिए। कम से कम एक या दो आंवले आपको डेली खाने चाहिए, बहुत फायदा करेंगे। इसमें विटामिन सी काफी मात्रा में होता है, इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो आपकी बॉडी से टॉक्सिन्स को बाहर निकालेंगे, आपके डाइजेशन को इम्प्रूव करेंगे और आपकी ओवरऑल हेल्थ को इम्प्रूव करेंगे। इसके लिए मैं कई सारे वीडियोस भी बना चुकी हूँ। ये आंवले को हम कैसे खा सकते हैं, उसका अचार कैसे बन सकता है, इंस्टेंट अचार, उसकी चटनी कैसे बन सकती है इंस्टेंट, या उसको कैसे खाना चाहिए, उसके लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। अगर आप चाहेंगे तो आप उनको भी देख सकते हैं कि कैसे खाना है और कैसे इजीली अपनी डाइट में शामिल करना है। इसके साथ इसमें हेड, बहेड़ा जो भी है, ये सभी चीजें मेटाबॉलिज्म को तेज करती हैं, डाइजेशन को इम्प्रूव करती हैं, आपकी गट हेल्थ को अच्छा रखती हैं। और जब आपकी गट हेल्थ अच्छी है तो जितना आप खाएंगे उसके nutrients जल्दी से आपकी बॉडी में एब्सॉर्ब होंगे, शुगर में कन्वर्ट होके उसको ब्लड शुगर लेवल को नहीं बढ़ाएंगे बल्कि आपकी एनर्जी को बढ़ाएंगे, फैट के रूप में जमा नहीं होने देंगे। क्योंकि जो भी हम खाते हैं वो शुगर में कन्वर्ट होता है और शुगर के रूप में कभी भी जमा नहीं होता है, या तो ब्लड शुगर लेवल बढ़ता है या तो वो फैट के रूप में जमा होता है। तो ये दोनों ही काम नहीं होंगे अगर आप त्रिफला खाते हैं या ग्रीष्म या कम्बुजा खाते हैं तो ये दोनों ही नहीं होंगे। ग्रीन कॉफी वेट लूज करने की प्रक्रिया को तेज करती है। ग्रीन कॉफी एक्चुअल में वो कॉफी है लेकिन ये रोस्टेड नहीं होती। हमने देखी हुई है ब्राउन कॉफी जो रोस्ट करके ब्राउन उसको किया जाता है, लेकिन ये कच्चे बीज होते हैं जो रोस्टेड नहीं है और इसके अंदर इसकी जितनी भी वैल्यू है, जितने भी nutrients हैं या जितने भी इसके हेल्थ बेनिफिट्स हैं वो कंसंट्रेटेड फॉर्म में होते हैं और बहुत फायदा करते हैं। साथ में काली मिर्च भी है। तो जब ये कॉम्बिनेशन बनता है इन सभी चीज़ों का तो इसके बेनिफिट्स और इसके जो प्रॉपर्टीज हैं और ज़्यादा बढ़ जाती हैं।
और Fytika के let it melt में ये सारे के सारे हर्ब्स सही रेशो में, सही मात्रा में और पूरी प्योरिटी के साथ होती हैं, तो ये एक बहुत ही अच्छी टैबलेट बनती है जो आप ले सकते हैं और इसका फ़ायदा उठा सकते हैं।
आयुर्वेद में हर्ब्स का बहुत महत्व है, बहुत इंपॉर्टेंस है और बहुत सारी दवाइयों में सारी चीज़ें मिलती भी हैं। जैसे मैंने त्रिफला की बात करी, त्रिफला तो त्रिदोषनाशी है, ये कफ वात पित्त तीनों में ही फायदा करता है। किसी की बॉडी में किसी भी टाइप की है उसके लिए फायदेमंद होता है। चलिए अब तो बात हुई कि क्या खाना चाहिए और क्या करना चाहिए। तीन रूल फॉलो करने चाहिए और कौन सी हर्ब्स खानी चाहिए इसकी बात हुई। अब बात करते हैं कि क्या नहीं खाना चाहिए। क्या ऐसी चीजें हैं जो आपके वेट लॉस की जर्नी को एक ब्रेक लगा देती हैं, उसको आगे बढ़ने नहीं देती, ऐसी कौन सी चीज है। उनमें सबसे पहला नाम आता है ट्रांसफैट्स का, जो आपको बेकरी आइटम्स में मिलते हैं। बिस्किट, पेस्ट्री, नमकीन, केक, ये सारी जितनी भी चीजें हैं ये इनमें एम्प्टी कैलोरीज ढेरों ढेरों होती हैं, बहुत ज्यादा कैलोरीज होती है। आप छोटा सा भी पीस खाएंगे दुनिया भर के आप कैलोरी खा लेंगे। अगर उतनी आपने बर्न नहीं करी तो वो आपको एक हफ्ते के अंदर अंदर बहुत आपका वेट बढ़ा देंगी। और Belly fat के बढ़ने का तो कारण ही होते हैं या तो पैकेज्ड फूड या पैक्ड फूड, पैकेज में मिलने वाले, पैकेट्स में मिलने वाले फूड्स या बेकरी आइटम्स। ये बहुत जल्दी तोन बढ़ाते हैं, बहुत जल्दी आपकी तोन लटकनी शुरू हो जाएगी अगर आपने इस आदत को नहीं छोड़ा कि इन चीज़ों को खाना। इनको तो दूर से ही बाय बाय कर देना चाहिए। ये बेशक खाने में टेस्टी है लेकिन आपकी सेहत के लिए बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। आपको खाना चाहिए सॉल्युबल फाइबर। जितना आप खाएंगे उतना आपका इंटेस्टाइन सही रहेगा, क्योंकि वहां पर वो बल्क बनाते हैं, एक जेल के रूप में हो जाते हैं और आपका डाइजेशन को अच्छा करते हैं, गट हेल्थ को अच्छा करते हैं। ये मिलते हैं फ्रेश फ्रूट्स में, फ्रेश वेजिटेबल्स में मिलते हैं, कुछ ग्रेन्स में भी मिलते हैं, होल ग्रेन्स में मिलते हैं। आपको ये ओट्स में मिल जाएंगे, लेकिन ओट्स भी अगर स्टील कट है तो ज़्यादा फायदा करेंगे, रोल्ड ओट्स इतना फ़ायदा नहीं करते हैं। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जिनको अपना करके आप अपने वज़न को कम कर सकते हैं, बढ़ने से रोक सकते हैं, बढ़ गया तो कम कर सकते हैं। साथ में इन टैबलेट्स को भी आप अपना सकते हैं, ये हर्बल हैं और सारी हर्ब्स जो हैं वो फायदे वाली होती हैं। अगर आप खरीदना चाहें तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, आप वहां से ऑर्डर भी कर सकते हैं या ये नॉर्मली भी आसानी से मिल जाती हैं। तो आप इनको खा के अपनी सेहत बनाइए, अपने आप को फिट रखिए, बॉडी को लीन एंड हेल्दी रखिए, एनर्जी को मेंटेन करके रखिए। मेरे साथ बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.